गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज की फिजिक्स ऑनलाइन क्लास में B.Sc पार्ट सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स का स्वागत है। हम पढ़ रहे थे नंबर सिस्टम और नंबर सिस्टम में ये उसका सेकंड पार्ट है। हमने आपको उस लेक्चर में बताया था जैसे कि कि नंबर सिस्टम जो है वो चार तरीके के होते हैं, ठीक है? चार प्रकार के होते हैं जिनमें हमने डेसिमल और बाइनरी नंबर सिस्टम जो है वो पिछले लेक्चर में पढ़ा था। अब हम पढ़ने वाले हैं इस वाले लेक्चर में ऑक्टल नंबर सिस्टम और हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं हम ऑक्टल नंबर सिस्टम से। मैंने आपको एक ब्रीफ जो है वहाँ पर दे दिया था जब हमने इंट्रोडक्शन पढ़ा था नंबर सिस्टम का, तो वहाँ पर हमने आपको बता दिया था कि ऑक्टल नंबर सिस्टम जो होता है उसमें कौन-कौन से वेरिएबल्स होते हैं, नंबर्स होते हैं, बेस क्या होता है। तो उसी को ही हम अब इसमें कंटिन्यू करके और ज़्यादा डीप में पढ़ेंगे कि किस तरीके से ऑक्टल नंबर सिस्टम को हम अदर नंबर सिस्टम में एक्सचेंज कर सकते हैं और किस तरीके से हम उनको जो दूसरे यानी कि डेसिमल और बाइनरी जो नंबर सिस्टम्स हैं उनको हम ऑक्टल में कैसे चेंज कर सकते हैं। तो ठीक है, अब इसका जो सबसे बेनिफिट जो था ऑक्टल नंबर सिस्टम जो शुरुआत जहाँ पर हुई ऑक्टल नंबर सिस्टम की, तो उसमें ये था कि इसको यूज किया जाता था कंप्यूटर और मिनी कंप्यूटर्स में। जब स्टार्टिंग में जब बात हुई, शुरुआत में इसको यूज किया गया, ठीक है। तो इसके बाद इस में जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि इसका जो बेस है वो एट है और इसमें जो नंबर्स हैं इस सिस्टम में कौन-कौन से हैं, जीरो टू सेवन, यानी zero one two three four five six seven, ठीक है। किसी भी ऑक्टल नंबर में, जैसे यहाँ पर हमने फॉर एग्जांपल एक नंबर लिया है जिसको हमने बेस एट कह करके कहा है कि ये ऑक्टल नंबर में है, तो यदि इसे हमें इस तरीके से एक्सपेंड करके लिखना है तो वही डेसिमल जो है इनका वो क्या करेगा, इसको डिवाइड कर देगा। डेसिमल के राइट हैंड साइड की तरफ जो है वो नेगेटिव पावर्स होंगी इस साइड, और जो लेफ्ट हैंड साइड है वो पॉजिटिव पावर्स होंगी, और जो फर्स्ट डिजिट होगा उसको हम जीरो पावर मानते हैं, और फिर वन टू थ्री। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे हमने आपको जैसे नंबर सिस्टम की जो जनरल प्रॉपर्टीज थी उनमें बताया था कि जो वेटेज सिस्टम है या वेटेज वाली प्रॉपर्टी है वो हर नंबर सिस्टम पर वेरी करती, पर काम करती है। तो उसी तरीके से इनका जो बेस जिस तरीके से वेरी कर रहा है उस तरीके से बेस चेंज हो जाता है, लेकिन जो वेटेज सिस्टम है वो सेम रहता है। यानी यहाँ पर देखिए कि अब हमारे पास जो डेसिमल के लेफ्ट हैंड साइड वाली जो डिजिट्स है उसमें देखिए फर्स्ट डिजिट था हमारा सेवन, तो eight to the power zero, फिर two multiply eight to the power one, three multiply by A to the power two and six multiply a to the power three okay and decimal के राइट हैंड साइड पर हमारे पास फ़र्स्ट डिजिट थी फोर तो four into a to the power minus one zero into a to the power minus two and five multiply by a to the power minus three यानी कि आप जैसे जैसे राइट हैंड साइड पर और आगे फर्दर जाएँगे तो वेटेज कम होता चला जाएगा पावर्स का, ठीक है? और यहाँ पर जब हम डेसिमल के लेफ़्ट हैंड साइड पर बढ़ते हैं तो उसमें वेटेज बढ़ता है, ठीक है? तो ये जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारे पास किसमें वैल्यू आ जाएगी इसकी? डेसिमल सिस्टम में। तो डेसिमल सिस्टम में अब देखिए जो हमने यहाँ पर ये एक्सपेंड करके लिखा था, इसी को ही हम सॉल्व कर ले। तो देखिए हमारे पास जो वैल्यूज़ आ जाती हैं वो इस तरीके से और ये कन्वर्ट कर हो गया हमारा डेसिमल सिस्टम में। ठीक है? सिंपल है कि अगर किसी भी ऑक्टल नंबर को डेसिमल में कन्वर्ट करना है तो हमने क्या किया? सिंपली जो उसका बेस है उनको, उनकी पोजीशन वाली पावर पे रखा और मल्टीप्लाई कर दिया डिजिट से तो हमारे पास डेसिमल में आ गया। अब मान लीजिए अगर हमारे पास कोई डेसिमल डिजिट है, डेसिमल सिस्टम में है, तो अब हम उसको कैसे कन्वर्ट करेंगे? तो उसके लिए कन्वर्ट करने के लिए क्या जो तरीका हमने बाइनरी के लिए यूज किया था, ठीक है, वही हम यूज करेंगे। यानी कि इसके इंटरनल जो इंटीग्रल पार्ट है उसको हम अलग कन्वर्ट करेंगे और जो इसका फ्रिक्शनल पार्ट है उसको हम अलग करेंगे। ठीक है, किस तरीके से कि जो इंटीग्रल पार्ट है उसमें हम क्या करेंगे कि जैसे हमने बाइनरी के टाइम पे टू से डिवाइड किया था, उसी तरीके से अब की बार हम ऑक्टल के टाइम पे किससे डिवाइड करेंगे, एट से। बेस जो इसका है उससे हम डिवाइड करेंगे और वही सक्सेसिव डिवाइड करते चलना है और जो रिमाइंडर बचता है उसको नोट डाउन करना है। ठीक है, तो यहाँ पर जो अब एग्जाम्पल दिया हुआ है मैंने, जैसे बस सिंपल वही तरीका है जो हमने बाइनरी के टाइम पे यूज किया है। तो आप एक बार अगर अपने हाथ से सॉल्व करके देखेंगे तो आप इजीली कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास two four seven in the decimal system था, उसी को जब हमने ऑक्टल में कन्वर्ट किया तो three six seven in octal number हमारे पास आ जाता है। और जब हमने फ्रिक्शन के लिए हमने किया था तो हमने सक्सेसिव मल्टीप्लिकेशन किया था, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई किससे करेंगे, एट से, जो बेस इधर है उसी से ही करेंगे। तो ये रहा कि successive multiplied by eight, integral part of that is noted. तो हम जो इंटीग्रल पार्ट था डेसिमल के लेफ्ट हैंड साइड वाला उसको नोट डाउन करते चलेंगे और वहाँ से हमारे पास जो वैल्यू आती है वो इस तरीके से मिल जाती है। ठीक है, अब हमारे पास जो सेकंड आया था बाइनरी, तो हम अगर ऑक्टल को बाइनरी में कन्वर्ट करना चाहें तो देखिए इस तरीके से एक कन्वर्जन टेबल होती है, यानी कि ऑक्टल नंबर जो है उनको हम सीधे ही बाइनरी में कन्वर्ट करते हैं, उसके लिए हम कि, किसी भी तरीके का मल्टीप्लाई या डिवाइड नहीं करते, ठीक है। तो डेसिमल नंबर जो जीरो टू सेवन है हमारे पास यहाँ पे, इसी तरीके से ऑक्टल में जीरो टू सेवन हो गए। अब इन नंबर्स को देखिए बाइनरी में सीधे इस तरीके से हम लिख सकते हैं। इन नंबर्स को लिखने का बहुत इजी तरीका है, ऐसा नहीं है आपको याद रखना पड़ेगा। आप अगर एक बार टेबल बना लेते हैं तो आप उसको दोबारा भी बना सकते हैं। किस तरीके से कि आप देखिए ध्यान दीजिए कि इसका जो फर्स्ट डिजिट है उसमें हमें क्या करना है, four time zero, four time one, half time zero, half time one, okay. फिर then second digit देखिए, two zero two one, two zero two one, and the third digit is comes from the alternative zero and one, zero one zero one zero one zero one, okay. Easy तरीका है, आप इजीली कर पाओगे, ठीक है। प्रैक्टिस करना, मजा आएगा। अब देखिए कि मान लीजिए कोई ऑक्टल नंबर हमारे पास है सेवन थ्री सिक्स, ठीक है, इसे हमें कन्वर्ट करना है। तो हम क्या करेंगे कि सेवन थ्री और सिक्स तीनों को अलग अलग देख लेंगे। जैसे कि हमारे पास सेवन है क्या, वन वन जीरो, थ्री है जीरो वन वन और सिक्स है वन वन जीरो, ओके। तो देखिए यहाँ पर one one zero, one one one, zero one one and one one zero, okay. तीनों डिजिट्स आ गए और कन्वर्ट हो गया किसमें, बाइनरी में। अब मान लीजिए फ्रिक्शनल पार्ट है तो फ्रिक्शनल पार्ट के लिए भी हम इसी तरीके से करेंगे, three zero one one, two zero one zero and two हो गया और one is is zero zero one, okay. तो फ्रिक्शनल पार्ट भी हम इस तरीके से कन्वर्ट कर लेंगे। अब मान लीजिए हमारे पास कोई बाइनरी में नंबर दिया हुआ है, उसको हमें ऑक्टल में कन्वर्ट करना है, तो हम क्या करेंगे कि इस तरीके से जो हमारे पास नंबर्स होते हैं तो इसको क्या करेंगे हम कि लेफ्ट हैंड जो हमारे पास राइट हैंड साइड वाला डिजिट है वहां से हम तीन तीन के में डिवाइड करते जाएंगे। अब देखिए हमारे पास जो नंबर्स हैं वो हैं सेवन। अब तीन तीन के लिए अगर तीन डिजिट्स होने चाहिए तो या तो छह होते या नौ होने चाहिए थे, तो हम क्या करेंगे जो इधर की तरफ स्टार्टिंग में हम टू जीरोस ऐड कर देंगे, ये देखिए, ठीक है, क्योंकि बाइनरी में आगे की तरफ अगर हम जीरो लगाते हैं उससे कोई आ, उसकी कोई वैल्यू नहीं होती है, ठीक है ना। तो देखिए ये डिजिट हो गया हमारे पास six one one zero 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 one one zero zero one one. तो हमारे पास जो नंबर हमें दिया हुआ था वो किस में कन्वर्ट हो गया है, हमारा ऑक्टल में कन्वर्ट हो गया है, ठीक है। अब हमारी बारी आती है सेकंड फोर्थ नंबर सिस्टम की। इस लेक्चर में सेकंड नंबर सिस्टम है जो हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम, ठीक है, जिसमें कि मैंने आपको बताया था जो नंबर्स होते हैं वो ज़ीरो टू नाइन और ए टू एफ़ इस तरीके से होते हैं। इसका जो बेस है वो फिफ्टीन। इसमें आ, कितने डिजिट्स हो गए? फिफ्टीन। तो सोलह ज़ीरो को लेते हुए हमारे पास हो जाएँगे ये सिक्सटीन। तो बेस सिक्सटीन हो जाएगा, सोलह वेरिएबल्स हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो डेसिमल है उसमें हमने इसको शो किया हुआ है, ऑक्टल में हमने इसको शो किया हुआ है। ऑक्टल में आपने ध्यान दिया हो तो उसमें जो वेरिएबल्स होते हैं वो ज़ीरो टू सेवन होते हैं, यानी कि एट नाइन टेन ये ऑक्टल नंबर सिस्टम में नहीं होते हैं। तो इसलिए जो एट है वो वन ज़ीरो डेसिमल में जो हम पढ़ते हैं, नॉर्मली हम पढ़ते हैं हमारी लैंग्वेज में वो दस है, लेकिन ऑक्टल नंबर सिस्टम में वो क्या है, एट है। ओके, इस चीज का ध्यान रखना है। और हेक्साडेसिमल जो नंबर सिस्टम है उसमें ज़ीरो टू नाइन और ए टू एफ इस तरीके से नंबर्स होते हैं। तो इनको हमें जब बाइनरी में कन्वर्ट करते हैं तो देखिए टेबल जो हमारा बनाने का तरीका जो हमने ऑक्टल में आपको समझाया था वही हमें यहाँ पर भी ध्यान रखना है, ठीक है। अब इसमें जैसे हमारे पास है सिक्सटीन नंबर्स, तो स्टार्टिंग का जो फर्स्ट डिजिट है उसको लिखने के लिए हम क्या करेंगे, eight time zero, eight time one, फिर then four times zero, four time one, four time zero, four time one, then two times two times zero, two time one, two time zero, two time one, and the fourth digit is come from the alternative position zero one zero one zero one. Okay, आप एक बार अपने हाथ से लिख के देखेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, दैट्स I am sure. अब देखिए कि किसी भी डेसिमल नंबर को अगर हमें कन्वर्ट करना है हेक्सा डेसिमल में तो सिंपली हम 16 से सक्सेसिव डिवाइस डिवाइड करते हुए चलेंगे, ठीक है। अगर हमें फ्रिक्शनल पार्ट को करना है तो हम क्या करेंगे, उसमें सक्सेसिव मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अभी तक हमने दो नंबर सिस्टम्स को चेंज किया है, वही हमें तरीका यहाँ पर फॉलो करना है, इसलिए मैंने ज़्यादा यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं किया है। आपकी बुक में बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं तो आप अपनी प्रैक्टिस वहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। तो बुक को आप एक बार पढ़ेंगे, मैंने जो आपको समझाया है उसको अच्छे से समझ जाएँगे तो आपको टॉपिक को समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अब बारी आती है conversion of hexadecimal into the binary. तो बाइनरी में कन्वर्ट करने के लिए हमने आपको क्या बताया था कि जितने भी डिजिट्स हैं, जैसे यहाँ पर हमारे पास है फोर डिजिट्स, तो हम क्या करेंगे कि टू के जो बाइनरी सिस्टम में जो बिट्स में फोर बिट्स का जो नंबर है, बाइनरी नंबर है टू, उसको हम यहाँ पे लिख देंगे जैसे कि यहाँ पर है zero zero one zero, nine के लिए है eight zero zero one, A के लिए है one zero one zero and F के लिए हो गया वन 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 वन। ठीक है, अब हमने आपको जैसे बताया था ऑक्टल के टाइम पे कि जो स्टार्टिंग की जो जीरोस होती हैं उनकी कोई वैल्यू नहीं होती है, इसको अगर हम छोड़ देते हैं तो हमारे पास इस तरीके से वैल्यू आ जाती है। ठीक है, क्योंकि हमें पता है बाइनरी में जब जीरो से हम मल्टीप्लाई करेंगे ये टर्म्स तो वैसे ही जीरो हो जानी है, तो ये टर्म्स की कोई वैल्यू नहीं है, तो इसलिए हमने इनको छोड़ते हुए बाकी रिमेनिंग जो है उसको बाइनरी में कन्वर्ट कर दिया है। ठीक है, अब सेकंड आता है हमारे पास कि बाइनरी जो नंबर्स होते हैं उनको अगर हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है तो किस तरीके से करेंगे, तो वही सिस्टम वही अपनाना है कि डेसिमल के लेफ्ट साइड और राइट साइड हम फोर फोर बिट्स के ग्रुप्स बना लेंगे। जैसे ये हमारे पास एक ग्रुप बन गया, फिर इसके बाद सेकंड, फिर थर्ड। अब तो दो डिजिट रह गए, तो दो डिजिट्स के लिए हम क्या करेंगे कि वापस से ये ऊपर वाला जो एग्जाम्पल था उसी को ही आप नोटिस कर रहे हो, तो वही हमने वापस से लिया हुआ है इंटीग्रल पार्ट के लिए। तो हम क्या करेंगे फिर यहाँ पर टू जीरोस लगा देंगे, तो इस तरीके से हमारे पास ये फोर हो जाएगा, फोर बिट्स का बाइनरी नंबर हो गया जिसकी वैल्यू हेक्साडेसिमल में होती है टू। ठीक है, तो अब देखिए इसी तरीके से राइट हैंड साइड पे भी हम क्या करेंगे, फोर फोर बिट्स के पैराज बना लेंगे। ठीक है, तो ये हमने जब वैल्यूज बनाई हमने पैराज बना लिए इस तरीके से, ये सारे पैराज हमने अलग अलग बनाए हुए हैं। तो उसके बाद हमारे पास जो नंबर्स आते हैं वो इस तरीके से आ जाते हैं। ठीक है, ये डेसिमल में लिखे हुए हैं। अब इनको हमें हेक्साडेसिमल में लिखेंगे तो हमें पता है टेन की जगह ए लिखते हैं, fourteen E one one fifteen F ten A nine nine two two. तो इस तरीके से हमारे पास जो नंबर था बाइनरी नंबर सिस्टम में उसको हमने किसमें कन्वर्ट कर लिया है, हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट कर लिया है। ठीक है, तो ये हमारे पास नंबर सिस्टम जो थे वो टॉपिक कंप्लीट हो जाता है। इजी टॉपिक था, न्यूमेरिकल्स आपकी बुक में बहुत सारे दिए हुए हैं तो आप वहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, अपने हाथ से करके देखोगे टेबल्स जो भी ये कन्वर्जन वाली टेबल है इनको आप हाथ से बना के देखना, मजा आएगा और साथ में आपका टॉपिक भी क्लियर हो जाएगा। सो, आगे के फर्दर वीडियोस देखना मिस ना करें, क्योंकि आपकी जो ये फिफ्थ यूनिट है तो उसके लेक्चर्स सभी कंटिन्यूस मैं देने वाली हूँ। तो so keep watching further video. So thank you so much.